Hello students, good morning everyone. आज हम इस वीडियो में बीए पार्ट थर्ड ईयर में जो m.Gopalakrishna Adiga की जो कविता है do something brother, उसकी स्टडी करेंगे। इस कविता, इस वीडियो में हम इंट्रोडक्शन टू the poet अर्थात m.Gopalakrishna Adiga की Life History and his Works उनके बारे में स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, बिना डिले किए हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Introduction to the poet. m.Gopalakrishna Adiga 1918 to 1902 was a Kannada poet, scholar, novelist and essayist. m.Gopalakrishna Adiga, जिनका जन्म 1918 में हुआ है और जिनकी मृत्यु 1992 में हुई है, वो एक कन्नड़ पोइट है, स्कॉलर विद्वान है, नोवेलिस्ट उपन्यासकार है एंड एसेइस्ट और निबंधकार है। Modernism came into Kannada poetry in a potent manner around the year of India's independence and Gopal Krishna Adiga was its great harbinger. कि modernism came into Kannada poetry, Kannada कविता में जो आधुनिकता है वो लगभग भारतीय स्वतंत्रता के आसपास आई, अर्थात भारत 1947 में आज़ाद हुआ, उसके आसपास ही कन्नड़ कविता में आधुनिकता आई और इस आधुनिकता को लाने का जो श्रेय है and Gopal Krishna Adiga was its great harbinger. और गोपाल कृष्ण अडिगा जो हैं वो इसके क्या है, अग्रदूत है। हार्बिंगर माने पायोनियर, अग्रदूत है। He was born in Mogeri, Kundapur, S K district, Karnataka. उनका जन्म किनका, m.Gopalakrishna Adiga का जन्म कर्नाटक में एसके डिस्ट्रिक्ट, एसके डिस्ट्रिक्ट में कुंडापुर जगह के मोगेरी नामक जगह पर हुआ।
He pass his M A in English literature from Mysore University. उन्होंने मैसूर यूनिवर्सिटी से एम ए इंग्लिश में किया। He pass his M A in English literature from Mysore University. He joined the academic profession, और वो एकेडमिक प्रोफेशन में सम्मिलित हो गए, अर्थात उन्होंने अपने अध्यापन कार्य शुरू किया। ही वर्क एज प्रिंसिपल, उन्होंने प्रिंसिपल के रूप में काम किया लाल बहादुर कॉलेज, कहाँ पर? Lal Bahadur college Sagar, for four years, चार साल तक, उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ तक। एंड पूर्णा प्रज्ञा कॉलेज उडुपी, और उडुपी के पूर्णा प्रज्ञा कॉलेज में फॉर थ्री इयर्स, तीन साल तक उन्होंने अपना अध्यापन किया, उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर। He worked as deputy director, उन्होंने डिप्टी डायरेक्टर के रूप में भी काम किया in National Book Trust, National Book Trust में New Delhi. For some time, कुछ समय से ही एडिटेड, वो संपादन कर रहे हैं साक्षी, ये लिटरेरी मैगजीन, जो एक साहित्यिक मैगजीन पत्र पत्रिका है जिसका नाम साक्षी है, उसका संपादन कर रहे हैं। अब his works, Gopal Krishna Adiga authored a number of publications which include the collection of poetry Bhavtarang 1946, Bhumi Geeta 1959, Bardhamanna 1972 and Idanna Vayasiralla 1975. He wrote a novel Andhe in 1954. उन्होंने एक उपन्यास आंधे जिसका नाम, जिसको उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित किया, and a book of critical essays Mannina Vasane in 1966, और उन्नीस सौ छियासठ में उन्होंने एक साहित्यिक निबंध की जो बुक थी जिसका नाम मनिन्ना वासने था उसको प्रकाशित किया। ही समग्र काव्य, उनका जो समग्र जो काव्य है collected poems was publish in 1976, 1976 में प्रकाशित हुआ। अब his contribution देखिएगा। गोपाल कृष्ण अडिगा is, Gopal Krishna जो अडिगा है Is the pioneer, वो अग्रदूत हैं of the modernist movement in Kannada poetry. Kannada कविता में आधुनिकता लाने के वो अग्रदूत हैं। He led the Navya new और मॉडर्निज्म मूवमेंट, उन्होंने नव्य जो मूवमेंट थी, आंदोलन था, उसका नेतृत्व किया। Which was inspired, जो प्रेरित हुए बाय दी लिटरेरी मॉडर्निज्म, किससे प्रेरित होकर? साहित्यिक आधुनिकता, और वो किसकी? यूरोपियन लिटरेरी ट्रेडिशन, यूरोपीय साहित्यिक परंपरा की जो आधुनिकता थी उससे प्रेरित होकर उन्होंने कन्नड़ साहित्य में जो नवीन जो विधा है उसके लिए आंदोलन चलाया और उसके वो अग्रदूत बने। इंडियन इंडिपेंडेंस इन 1947, भारतीय स्वतंत्रता 1947 में brought with it promises of freedom, वह उनको लेकर आई, स्वतंत्रता लेकर आई। And a new genre sprouted, और एक नई विधा प्रस्फुटित हुई इन कन्नड़ पोइट्री, कन्नड़ कविता में। The torch bearer of this tradition, और इस परंपरा की जो मिसाल लेकर जो आगे बढ़े, टॉर्च बीयरर माने मसाल को लेकर आगे चलना, वॉज गोपाल कृष्ण अडिगा। वो कौन थे? गोपाल कृष्ण अडिगा थे। दी नव्य पोइट्स, और जो नवीन चेतना वाले जो कवि थे उन्होंने रोट लिखा अबाउट दी डिसएल्यूशनमेंट, नैराश्यता का, and angst of the time, उस समय की जो घृणा, नफरत, नैराश्यता, उसके बारे में लिखा। The sophistication in the use of language, और भाषा के प्रयोग में परिष्कृता, सोफिस्टिकेशन माने क्या होता है? परिष्कृतता। And the importance of technique in poetry, और महत्वपूर्ण तकनीकी कविता में reached new height in this genre, इस युग में उसको उच्च श्रेणी पर पहुंचाया, न्यू हाइट यहाँ पर उच्च श्रेणी पर पहुंचाया। There was western impact of the perspective of Navya, और संभावित जो नव्य जो कवियाँ हैं, कवि हैं, उन पर किसका प्रभाव पड़ा? पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव पड़ा। Adiga was innovative in this field, और जो अडिगा जो थे वो इस विधा में कैसे थे कि बिल्कुल इनोवेटिव माने क्या होता है? नई चीज़ों को प्रादुर्भाव करने वाला, नवीन चीज़ों का ईजाद करने वाला कौन था? अडिगा था इस क्षेत्र का। इसलिए अडिगा ने translated the works of Ibsen, Adiga ने इब्सन एंड वॉल्ट वाइटमैन की कविताओं का अनुवाद किया, ट्रांसलेट किया कन्नड़ भाषा में। He included the individualistic experiences, और उसने उसमें सम्मिलित किया इंडिविजुअलिस्टिक एक्सपीरियंसेस, व्यक्तिगत अनुभवों को, एस्पायरेशन, उनकी आकांक्षाओं को, एंड आइडियोलॉजीज, उनकी विचारधाराओं को, of the Indian middle class, जो भारतीय का जो मध्यम वर्ग के जो लोगों के व्यक्तिगत जो अनुभव है उनको इसमें सम्मिलित किया, उनकी जो आकांक्षा है उनको सम्मिलित किया और उनकी जो विचारधारा है उनको सम्मिलित किया इन हिज मॉडर्निज्म, अपने आधुनिकतावाद में। हिज राइटिंग्स रिफ्लेक्टेड ह्यूमैनिटी, और उनकी जो रचनाएं हैं उनमें मानवता की भावना जो है वो झलकती है। अब अवार्ड्स देखिएगा। Adiga received the B M S gold medal for poetry from Mysore University in 1941। 1941 में उनको मैसूर यूनिवर्सिटी में कविता के लिए बी एम एस गोल्ड मेडल मिला। साहित्य कर्नाटका साहित्य अकेडमी अवार्ड इन 1973, 1973 में उनको जो कर्नाटका साहित्य अकेडमी का अवार्ड है वो मिला। साहित्य अकेडमी अवार्ड न्यू दिल्ली का मिला उनको 1974 में। He was given the Kabir Samman by Madhya Pradesh government. Madhya Pradesh government के द्वारा उनको कबीर सम्मान दिया गया। The Karnataka government honoured him, और जो कर्नाटक जो गवर्नमेंट है उसने उनको सम्मान किया किससे? With Pampa Prashasti in 1993 after his death, उनकी मृत्यु के बाद। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये वीडियो कंप्लीट होती है। इस वीडियो में हमने m.Gopalakrishna Adiga की Life History and his Works और उनकी रचनाएँ और किस प्रकार से उन्होंने जो आधुनिक कन्नड़ जो भाषा है उसमें अपना पूरा योगदान दिया है, वो उस भाषा में आधुनिकता लाने वाले पायोनियर हैं, इस सभी के बारे में हमने यहाँ पर स्टडी की। आई होप आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रही होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you very much.